So hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीसी एग्ज़ाम के बारे में। देखिए, अगर आपको अपना सीएससी का रजिस्ट्रेशन करना है, सीएससी का आईडी लेनी है, तो आपको पता होगा कि आपके पास पहले टीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। पर हो क्या रहा है, जो आपका सर्टिफिकेट का नंबर होता है, टीसी सर्टिफिकेट का नंबर होता है, जो आपको एग्ज़ाम पास करने के बाद मिलता है, वो नंबर पहले ही मिल जा रहा है। जब आप पेमेंट कर दोगे चौदह सौ उनासी रुपये की, उसके बाद आपको जो यूज़र नेम मिलता है वही आपका टीसी का नंबर होता है, ठीक है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उसी नंबर से अपनी CSC ID के लिए अप्लाई कर देते हैं और CSC ID उनको मिल भी जाती है, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों एक सवाल आता है कि क्या टीसी का सर्टिफिकेट लेना ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है। क्योंकि भाई जब हमें अपना यूज़र नेम मिल गया है, अपना टीसी सर्टिफिकेट नंबर मिल गया है, हमारे CSC ID भी अप्लाई हो गई है और CSC ID भी मिल गई है, तो फिर हम टीसी का एग्ज़ाम क्यों दें, ठीक है। देखिए दोस्तों, इस बारे में मैं ये कहना चाहूँगा, क्योंकि जो सही प्रोसेस है वो यही है कि भैया आपको अपना टीसी का एग्ज़ाम देना है, उसके बाद टीसी सर्टिफिकेट लेना है और उसके बाद आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अब जो यूज़र नेम के ज़रिए टीसी सर्टिफिकेट नंबर मिल जा रहा है, ये ये टीसी वालों की गलती है। या तो उनको अलग करना चाहिए, यूज़र नेम अलग करना चाहिए और टीसी सर्टिफिकेट का नंबर अलग करना चाहिए, ठीक है। उनकी वजह से क्या हो रहा है कि लोग तो अप्लाई कर दे रहे हैं, लेकिन लोगों की गलती नहीं है, लोगों को अगर नंबर मिल जाएगा तो अप्लाई कर देंगे वो, ठीक है। अब तुम उनको CSC ID दे दोगे और बाद में क्या करोगे, एक दो महीने बाद आप उनकी CSC ID को कर दोगे ब्लॉक, बंद कर दोगे। फिर आप ये रीज़न दोगे कि भैया तुमने अपना टीसी का एग्ज़ाम पास नहीं किया था, ठीक है। तो ये दिक्कत खड़ी हो जाएगी। मतलब अभी तो आपने अपना मतलब पैसे भर दिए, यूज़र नेम से ही अप्लाई कर दिया और CSC ID ले ली, पर बाद में आपकी आईडी बंद हो सकती है, ब्लॉक हो सकती है, क्योंकि आपने सही प्रोसेस नहीं अपनाया, ठीक है दोस्तों। और एक चीज़ और है जो मुझे पता चली है कि अगर आप डीएम से बात करोगे और आप डीएम आप जानते हो अच्छी तरह, डीएम से आपकी बातचीत रहती है, तो वहाँ पर भी डीएम ये बोल रहे हैं कि आपको सीएस जो टीसी का एग्ज़ाम है वो देने की ज़रूरत नहीं है, डीएम भी मना कर दे रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब दोस्तों क्या है कि सिर्फ चौदह सौ उनासी रुपये ही सरकार को चाहिए। भाई जब बिना सर्टिफिकेट के ही अप्लाई हो जा रहा है और डीएम भी मना कर रहा है, तो फिर चक्कर क्या है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो में कि आप बिल्कुल भी रिस्क ना लें, आप जो बिल्कुल सही तरीका है उसको फॉलो करें, नहीं तो बाद में दिक्कत हो सकती है आपको। और टीसी का एग्ज़ाम इतना मुश्किल नहीं होता, बहुत आसान होता है, नॉर्मल से क्वेश्चन आते हैं और जो असेसमेंट आप करते हो आपके आधे क्वेश्चन उसी में से आ जाते हैं, उसमें से आप आसानी से पास हो जाओगे, ठीक है। बाकी जो नोट्स हैं वो आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे, बहुत सारी वीडियोज़ हैं जहाँ पर आपको टीईसी के नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आप वहाँ पर जाइए, डाउनलोड कीजिए उनको और पढ़िए और पेपर दीजिए। अगर आप सही तरीके से अपना काम करोगे तो आपको भविष्य में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। अगर आप अभी एग्ज़ाम नहीं दोगे, सर्टिफिकेट नहीं लोगे, तो अगर आपका काम चल गया सीएससी का और बाई चांस उन्होंने आपकी आईडी को बंद ब्लॉक कर दिया और ये रीज़न दिया कि भैया आपने टीसी का एग्ज़ाम नहीं दिया था इसलिए आईडी बंद कर दी, तो आप क्या बोलोगे, ठीक है। बेशक आपने डीएम से बात कर ली हो, पर फिर उस टाइम डीएम आपकी बात नहीं सुनेगा, आप डीएम में बोलेगा भैया मैंने कब कहा, ठीक है। तो आप अपने दिमाग से चलिए, जो सही प्रोसेस है उसी को अपनाइए, ठीक है दोस्तों। तो इस video को मुझे, इस वीडियो में मुझे यही बात बतानी थी आपको, और I hope आपको मेरी बात समझ आ गई होगी।